नमस्कार, अभी हमारे साथ हैं ब्रह्म प्रकाश जी। आप अध्यक्ष हैं श्री गुरु रविदास जन जन्मोत्सव कमेटी दिल्ली के।
रविदास जन जन्म उत्सव कमेटी।
तो सर्वप्रथम शुरू करते हैं कि गुरु जी के जो जीवन है, जीवन का परिचय और उनके जो उपदेश रहे, जो संदेश रहे, उसके बारे में एक संक्षिप्त परिचय से।
देखिए, गुरु रविदास जी का जन्म बनारस के एक गांव मंडुवाडीह 25 जनवरी 1377 को उनका जन्म हुआ मंडुवाडीह में। और जो संत गुरु रविदास जी थे वो अपने संतों में एक निराले संत थे। वह संत जीवी संत, श्रमजीवी संत थे। उन्होंने हमेशा कई लड़ाइयाँ साथ साथ लड़ी। उन्होंने श्रम भी किया, उन्होंने संत का भी जीवन जिया और सबसे बड़ा जो उनका जीवन काल रहा वो उनका मानवता के लिए रहा। उन्होंने सदैव मानवता की बात की। जैसे गुरु रविदास जी जब तक रहे उन्होंने मानव कल्याण कैसे हो उस दौर में उन्होंने सदा उसकी बात करते रहे। जैसे गुरु रविदास जी ने आज देखिए सभी सरकारें मान सामाजिक एकता की बात करती हैं। गुरु रविदास जी ने सवा छः सौ, साढ़े छः सौ वर्ष, छः सौ सैंतालीसवां उनका जन्मदिन है, उसके समझिए छः सौ वर्ष पहले उन्होंने क्या कहा, माधो साध संगत मिलजुल रहिए जैसे मद मखीरा। यानी उनका संदेश था कि हमें सबको समाज में इस तरीके से मिलजुल कर रहिए, रहना चाहिए जैसे एक मधुमक्खी का छत्ता होता है। और क्या कहते हैं, जिस समय गुरु रविदास जी को आ, मुसलमानों द्वारा उस दौर के जो सिकंदर लोधी थे और मुस्लिम राजा थे, उन्होंने कितना उनके ऊपर दबाव डाला कि वो मुस्लिम बन जाएं। आज अगर हिंदुस्तान के अंदर, भारत के अंदर यदि हिंदुत्व की अगर आबादी है तो समझिए उसमें संत शिरोमणि गुरु रविदास जी का बहुत बड़ी भूमिका है। अगर गुरु रविदास जी उस दौर में मुस्लिम धर्म अपना लेते, कितनी यातनाएं गुरु रविदास जी को दी गई कि आप मुस्लिम धर्म अपनाइए, उनके ऊपर कितने अत्याचार अत्याचार किए, हाथी तक से उनको मरवाने के लिए उन्होंने योजना बनाई, लेकिन गुरु रविदास जी अपने पग से हिले नहीं। उन्होंने हिंदू संत रहते हुए हिंदुत्व का प्रचार किया और गुरु रविदास जी सदा हिंदू संत बने रहे। उन्होंने कभी भी धर्म परिवर्तन नहीं किया। इसीलिए आज अगर हिंदुस्तान में हिंदू अगर जिंदा है तो उसमें गुरु रविदास जी की बहुत बड़ी भूमिका है। जैसे गुरु रविदास जी शर्म को बहुत उन्होंने महत्व दिया। जिन्होंने अपनाया उन देशों ने बहुत तरक्की करी, जापान है, चीन है, उन्होंने उन्होंने कहा शर्म कर खाइयो, जो लो पार बसाए, नेक कमाई जो करे कभी ना निष्फल जाए। उन्होंने शर्म को कितना महत्व दिया कि शर्म करके खाओ और जो नेक कमाई करता है वो कभी निष्फल नहीं जाती। कितना महत्वपूर्ण उन्होंने बातें अपने उसमें कही। और क्या कहते हैं, प्रभु जी तुम चंदन हम पानी, जाकी अंग अंग बात समानी। प्रभु जी तुम मोती हम धागा, यानी उन्होंने सीधा सदा परमात्मा के साथ अपने साथ को जोड़ के रखा। प्रभु जी तुम चंदन पानी, प्रभु जी तुम चंदन हो हम पानी है। जब तक चंदन और पानी का मेल नहीं होगा तो वो किसी काम का नहीं है। तो कितना उन्होंका दार्शनिक 600 वर्ष पहले था, तो आज के संत महात्माओं को उनका उपदेश जो उन्होंने दिए हैं उसका पालन करना चाहिए, सरकारों को भी पालन करना चाहिए। और क्या कहते हैं, 600 वर्ष पूर्व उन्होंने कहा, गुरु रविदास जी जो अपने वाणी में बार बार कहते हैं, एक उनका बहुत मशहूर दोहा है, गुरु रविदास जन्म के कारण होत ना कोई नीच, ऊंच को नीच कर डाले ओछे कर्म की कीच। कोई व्यक्ति कितना भी जिसका बड़ा हो और जितना भी अपने आप को कोई कहता हो बड़ा है, और वो अगर नीच कर्म करता है तो वो नीच है, और कोई छोटा भी अगर आदमी अच्छे कर्म करता है तो वो उच्च है। गुरु रविदास जी का महत्व है।
गुरु जी के संदेश युवाओं तक पहुँचे, उसके लिए क्या किया जा रहा है और क्या किया जाना चाहिए?
जी।
और
देखिए, हम गुरु रविदास जी का संदेश युवा पीढ़ी तक पहुँचे। आज गुरु रविदास जी बहुत, क्योंकि आज सोशल मीडिया का और एक गूगल का ज़माना है, तो आज बहुत उनका जीवन जो दर्शन है वो गूगल के माध्यम से सर्च किया जा सकता है। युवा पीढ़ी को गुरु रविदास जी को पढ़ना चाहिए और किस तरीके से उन्होंने मानवता के लिए संघर्ष किया है, मानवता को जीने के लिए। हम तो क्या कहते हैं, अगर गुरु रविदास जी इस सवा छः सौ वर्ष पूर्व नहीं होते, कितने संत महात्मा राजा मुसलमान बन गए, लेकिन गुरु रविदास जी मुसलमान नहीं बने। उस प्रेरणा को लेना चाहिए आपको, गुरु रविदास जी के आदर्शों का पालन करना चाहिए। जो उन्होंने कहा, जैसे शर्म की बात की है ना, तो शर्म कीजिए, आपकी अपने आप उन्नति होगी, तरक्की होगी। शिक्षा पे आप कीजिए, शिक्षा लीजिए तो आपकी तरक्की होगी, खूब तरक्की होगी।
संत रविदास जी की जो जयंती है माघ पूर्णिमा, वो फरवरी माह में पड़ रही है, तो उसकी जो उत्सव की तैयारियाँ क्या चल रही है?
हम्म। देखिए, ये श्री गुरु रविदास जी की जो शोभा यात्रा है, ये श्री गुरु रविदास जन्म जन्म उत्सव कमेटी के तत्वाधान में राजधानी दिल्ली में मुख्य समारोह आयोजित किया जाता है। और ये शोभा यात्रा श्री गुरु रविदास जन्म उत्सव कमेटी इसकी मात्र आयोजक है। ये जो शोभा यात्रा निकाली जाती है, ये दिल्ली के तमाम जितने गुरु भक्त हैं, हर क्षेत्र में, किसी भी क्षेत्र के दिल्ली के चारों कोनों से सब अपनी अपनी क्षमता अनुसार कोई झांकी, कोई मजन मंडली, कोई प्रसाद, वो सब शोभा यात्रा में लाल किला पर शामिल होते हैं। लाल किला से फिर ये शोभा यात्रा उससे पहले एक धर्म सभा का आयोजन किया जाता है, जिसमें अनेक संत महात्मा गुरु रविदास जी के जीवन पर प्रकाश डालते हैं, उनके भजन गाते हैं। फिर शोभा यात्रा जब आरंभ होती है लाल किला मैदान से तो चांदनी चौक, फतेहपुरी, खारी बावली, सदर बाजार, Manakpura East Park Road, Arya Samaj road से गुरु रविदास मार्ग होते होते हुए रात्रि में गुरु रविदास विश्राम धाम मंदिर, गुरु रविदास भवन पे संपन्न होती है। और इस शोभा यात्रा में लगभग लगभग <coughs> सौ झांकियाँ दिल्ली के अंदर आप देखोगे, आप एक सर्वे करके देखना कि अगर शोभा यात्रा अगर सबसे बड़ी होगी तो दिल्ली के अंदर गुरु रविदास जयंती की बड़ी से बड़ी शोभा यात्रा कोई नहीं निकलती। क्यों? अरे अनेक संस्थाएँ हैं, वो संस्थाएँ क्या करती हैं कि शोभा यात्रा संस्था निकालती हैं। हम संस्था हमारी सिर्फ आयोजक है, संस्था जो शोभा यात्रा निकालता है हमारा गुरु रविदास जी के अनुयायी शोभा यात्रा निकालते हैं हर क्षेत्र से आने वाले। और अनेक संस्थाओं में गुरु रविदास जन्म उत्सव कमेटी में एक अंतर है। गुरु रविदास जन्म उत्सव कमेटी का गठन उन्नीस सौ बावन में हुआ और उन्नीस सौ चौवन में इसका रजिस्ट्रेशन हुआ। दिल्ली के दिल्ली के अंदर 106 मंदिर हैं जिसमें गुरु रविदास जी की प्रतिमाएं स्थापित हैं। कुछ मंदिर तो केवल गुरु रविदास जी के नाम से हैं, कुछ मंदिर जैसे शिव मंदिर हैं, हैं गुरु रविदास जी के मानने वाले, वो जो हमारे हिंदू देवी देवताओं से भी उनकी पूजा पाठ करते हैं। उसके अंदर गुरु शेरा वाली, हनुमान, कालका माई, भगवान राम, शिव जी, उन सब की प्रतिमाएं भी स्थापित हैं। तो ऐसे मंदिरों की संख्या लगाकर 106 के लगभग दिल्ली में हैं तमाम टोटल। तो उन संस्थाओं का सबका अपना क्षेत्रीय क्षेत्रीय समावेश है। लेकिन श्री गुरु रविदास जन्म उत्सव कमेटी के अंदर दिल्ली का हर कोने का व्यक्ति इसका सदस्य बन सकता है। इसमें जो है एक फॉर्मेलिटी जो है उसको पूरा करके वो इसका सदस्य बनकर इसका पद, आप देखिए उन्नीस सौ चौवन में इसका रजिस्ट्रेशन हुआ। जब तक बाबू बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर जिंदा थे, बाबा साहब प्रत्येक गुरु रविदास जयंती पर आते थे, बाबू जगजीवन राम आते थे, इंदिरा गांधी जी आती थी, गुरु गोवलकर आते थे। गुरु गोवलकर उन्नीस सौ छप्पन में रामलीला ग्राउंड के अंदर कार्यक्रम हुआ था, उसमें गुरु गोवलकर आए थे, अटल बिहारी जी भी आए थे, प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी आए, राजीव गांधी आए, जेल सिंह आए, राष्ट्रपति भी आए। तो हमारी संस्था जो है गुरु रविदास जन्मोत्सव कमेटी का एक महत्व है। और आप देखिए दिल्ली के अंदर मैं हूँ, मैं आर्यापुरा सब्जी मंडी से हूँ, है ना। मेरे उप प्रधान अशोकनगर से हैं, एक उप प्रधान मेरे दया बस्ती से हैं, एक उप प्रधान मेरी मानकपुरा से हैं, एक उप प्रधान दिल्ली गेट से हैं, एक उप प्रधान देवनगर से हैं, एक उप प्रधान बापा नगर से हैं, कोषाध्यक्ष मेरे नत्थूपुरा से हैं, शह कोषाध्यक्ष मेरे धीरपुर से हैं, और संयुक्त मंत्री मेरे एक काली मस्जिद तुर्कमान गेट से हैं, एक बापा नगर से हैं, प्रचार मंत्री मेरे पहाड़गंज से हैं, भंडारी का काम देखने वाले मेरे गुड़ मंडी से हैं, और सह भंडारी मेरे सीधीपुरा से हैं, और संगठन मंत्री मेरे अजमेरी गेट से हैं, कार्यालय मंत्री मेरे सीलमपुर वेलकम से हैं, सह कार्यालय मंत्री मेरे दया बस्ती से हैं, कार्यक्रम संयोजक मेरी भोगल से हैं, प्रेस सचिव मेरे नवी करीम से हैं, और रोशना रोड से मेरे लेखा निरीक्षक, चुनाव अधिकारी आर्यपुरा से हैं, कानूनी सलाहकार मेरे मलकागंज से हैं, और एक कानूनी सलाहकार मेरे माता सुंदरी रोड से हैं, एक कानूनी सलाह मुख्य सलाहकार हमारे वजीराबाद से हैं, एक हमारे रघुवीर नगर से हैं, एक भूपेश जी देवनगर से हैं, और कार्यकारिणी के मेंबर मोरी गेट से, द्वारका से, भोगल से, देवनगर से, सतनगर से, बुराड़ी से, रघुवरपुरा से, विश्वास नगर से, माता सुंदरी रोड, जनता कॉलोनी सादरा से, आर्यपुरा सब्जी मंडी से, और बुराड़ी से, आनंद पर्वत से, जनकपुरी से, थान सिंह नगर से। तो ये हमारी कमेटी में अंतर है। इस कमेटी के अंदर दिल्ली के किसी भी कोने का व्यक्ति इसमें भाग ले सकता है, इसीलिए इस संस्था का दिल्ली के अंदर सबसे ज़्यादा सम्मान है और सबसे ज़्यादा मान्यता है।
तो दिल्ली के अंदर जो जन्मोत्सव मनाया जाता है तो सारे जो पूरे दिल्ली के अलग अलग हिस्से से आकर के लाल किले में इकट्ठा होते हैं या फिर सब अलग अलग भी मनाया जाता है?
देखिए, मेन जो कार्यक्रम होता है वो कार्यक्रम तो जैसे आप ले लीजिए बापा नगर में गुरु रविदास जी के दो तीन मंदिर हैं, वो दो तीन मंदिर जो हैं अपनी अपनी झांकी या भजन मंडली या प्रसाद लंगर बांटना वो सब लेकर लाल किला इकट्ठा होते हैं, और फिर वो अपने क्षेत्रों में भी अगले दिन या दूसरे दिन या तीसरे दिन ये दौर एक महीने तक चलता रहता है गुरु रविदास जयंती का। कोई भंडारा करता है, कोई कीर्तन करता है। तो मेन कार्यक्रम गुरु रविदास जन्मोत्सव कमेटी के तत्वाधान में आयोजित किया जाता है, जो आगामी 24 फरवरी को किया जा रहा है लाल किला मैदान में। बाकी सब अपने क्षेत्रों में सुविधा अनुसार, क्योंकि आ, सारे लोग हमें बुलाते भी हैं तो हम भी उनसे निवेदन करते हैं कि भाई सब कार्यक्रम एक दिन ना रखो, तो एक दिन में चार पाँच चार पाँच कार्यक्रम रख के एक महीने तक ये कार्यक्रम चलते रहते हैं।
जो जन्म जयंती का दिन का जो मुख्य उत्सव होता है उसका समय सारणी क्या रहता है, कैसे शुरू होता है, कैसे समाप्त?
देखिए, हाँ, गुरु रविदास जयंती की तैयारियाँ तो दो महीने पहले चालू हो जाती हैं। जैसे अभी हम, हमारी जो कमेटी है दिल्ली के सभी क्षेत्रों में जनसंपर्क अभियान करती है, एक जागरण का काम करते हैं, समझिए, उनको जगाने का काम करते हैं, बताते हैं कि वे गुरु रविदास जयंती ये चौबीस फरवरी को मनाई जा रही है, आप तैयारी कीजिए, अपने क्षेत्रों में आप उत्सव बनाइए, रोशनी कीजिए, और फिर आप लाल किला शामिल हुई है। जैसे <clears throat> चौबीस फरवरी को लोग सुबह बारह बजे तक लाल किला मैदान पर इकट्ठा हो जाएंगे। वहाँ पहले धर्मसभा आयोजित की जाएगी और उसके बाद शोभा यात्रा वहाँ से आरंभ होगी, जो रात्रि में लगभग आठ बजे संपन्न होगी।
उसका रूट क्या रहता है?
रूट है लाल किला से आरंभ होगी चांदनी चौक, फतेहपुरी, खारी बावली, सदर ईस्ट पार्क रोड से अजमल खां पार्क होते हुए आर्य समाज रोड, आर्य समाज रोड से नाईवाला आर्य समाज रोड, फिर वहाँ से चौक कीकरवाला, कीकर वाले से गुरु रविदास मार्ग होते हुए देशबंधु गुप्ता रोड, फिर प्रभात रोड पर गुरु रविदास विश्राम धाम मंदिर के सामने होते हुए गुरु रविदास भवन पर समाप्त होगी।
बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।